पेट से संबंधित कुछ परेशानियाँ जैसे कि बार बार टॉयलेट जाना और टॉयलेट जाने के बाद भी ऐसा महसूस होना कि अभी भी पूरी तरह से पेट साफ नहीं हुआ है। कई बार दस्त भी लग जाते हैं जिनकी फ्रिक्वेंसी बढ़ भी सकती है और जिसकी वजह से कई बार लेटरिन के रास्ते से खून भी आने लगता है। इसके साथ ही कई लोगों को पेट में अक्सर दर्द बना रहता है और पेट में अंदर अल्सर यानी कि छाले जैसा महसूस होता है और ये हमारे मुंह से लेकर हमारे आंतों और हमारे गुदा द्वार तक ये किसी भी हिस्से में ये ऐसी समस्याएं महसूस अगर होती हैं तो ये सारे लक्षण इंडिकेट करते हैं कि ऐसी बीमारी जिसे हम Inflammatory Bowel Disease यानी IBD कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम IBD यानी Inflammatory Bowel Disease के बारे में डिटेल में जानेंगे। हम जानेंगे कि इसके ये बीमारी क्या होती है, इसके Symptoms क्या होते हैं, किस कारण से होती है, इसके treatment ऑप्शंस क्या हैं, डायग्नोसिस कैसे की जाती है और क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। मैं हूं शेषमणि पांडे और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Paramed टॉपिक पे, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन एंड हेल्थ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही वीडियोस के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं IBD यानी कि Inflammatory Bowel Disease. इन्फ्लेमेटरी मतलब होता है सूजन, बाउल मतलब होता है पेट से संबंधित, डिसीज मतलब होता है रोग, यानी कि हमारे पेट से संबंधित रोग जो कि हमारे जीआईटी यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट, हमारी आहार नाल होती है जो हमारे मुंह से शुरू होती है और हमारे गुदा द्वार तक जाती है, उसके किसी भी हिस्से में किसी भी तरह का सूजन, इन्फ्लेमेशन अगर हो जाता है तो उसके कारण ये सारी समस्याएं पैदा होती हैं। इस बीमारी का पता लगने के बाद इसे तुरंत कंट्रोल करना बहुत ही आवश्यक होता है, अदरवाइज ये बीमारी काफी खतरे पैदा कर सकती है। वास्तव में IBD एक बीमारी नहीं है, ये बीमारियों का ग्रुप है, इसे कई भागों में डिवाइड किया गया है। तो IBD के जो टाइप होते हैं वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक होता है Ulcerative colitis और दूसरा हम कहते हैं Crohn's disease. Ulcerative colitis है, अल्सर का मतलब होता है एक तरह से छाले बनना, यानी कि इन्फ्लेमेशन के कारण जो सूजन आ जाती है उसमें अल्सर टाइप की बन जाते हैं। कोलाइटिस मतलब होता है आइटिस का जहां भी लगा होता है उसका मतलब होता है इन्फ्लेमेशन, और कोलन, कोलाइटिस मतलब कोलन में इन्फ्लेमेशन, यानी कि हमारी जो जीआईटी ट्रैक्ट का जो लार्ज इंटेस्टीन होती है उसमें जो पार्ट होता है अपनी कोलन, वो कोलन में अगर इन्फ्लेमेशन हो जाता है तब इसे Ulcerative colitis कहते हैं। Ulcerative colitis सिर्फ, सिर्फ हमारे कोलन को अफेक्ट करता है, जबकि Crohn's disease हमारी पूरी जीआईटी ट्रैक्ट यानी कि हमारे मुंह से अगर शुरुआत की जाए तो गुदा द्वार तक जो हमारी आहार नाल होती है उसके किसी भी पोर्शन में ये बीमारी हो सकती है। अगर ये मुंह में होती है तो मुंह में छाले हो सकते हैं, इसोफेगस में भी हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है, छाले हो सकते हैं, जलन हो सकती है। इसके अलावा स्टमक में भी हो सकता है ये, इंटेस्टीन हमारी स्मॉल इंटेस्टीन या लार्ज इंटेस्टीन, किसी भी हिस्से में ये इन्फ्लेमेशन और सूजन हो सकती है। हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Ulcerative colitis, यानी कि ये कितने प्रकार का होता है। तो इसका जो क्लासिफिकेशन बेस्ड होता है वो according to severity of the disease, यानी कि बीमारी की गंभीरता के हिसाब से इसको क्लासिफाइड किया गया है। तो इसे हम कम सीवियर कंडीशन से लेकर बहुत ही ज़्यादा सीवियर कंडीशन के हिसाब से अगर क्लासिफाइड करें तो इसमें जो सबसे पहला आता है वो है अल्सरेटिव प्रोक्टाइटिस। ये जो कि सिर्फ हमारे गुदा द्वारा यानी कि एनस एरिया को अफेक्ट करता है, उसमें सूजन पैदा करता है और इन्फ्लेमेशन करता है। दूसरा है अल्सरेटिव सिग्मोइडाइटिस, यानी कि ये हमारे सिग्मॉइड कोलन यानी last part of the colon जो रेक्टम के ठीक ऊपर होता है उस एरिया को अफेक्ट करता है और साथ में इसमें एनस भी इंक्लूडेड होता है। तीसरा है लेफ्ट साइडेड कोलाइटिस, जिसमें कि सिग्मॉइड कोलन और हमारे जो लेफ्ट साइड का कोलन होता है जिसे हम डिसेंडिंग कोलन भी कहते हैं, और साथ में ये एनस को भी इंक्लूड करता है, वहां पर इन्फ्लेमेशन और सूजन पैदा करता है। चौथा है पैनकोलाइटिस। पैनकोलाइटिस का मतलब होता है कि पूरा का पूरा इंटेस्टीन कवर करता है ये, जिसमें लार्ज इंटेस्टीन यानी कि लार्ज इंटेस्टीन के जो भाग होते हैं जिसमें कि हम ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon और रेक्टम, ये सब कुछ इसमें इंक्लूडेड होता है और इसमें किसी भी भाग में ये इन्फ्लेमेशन या सूजन हो सकती है। अब हम बात करते हैं इसके Symptoms की, यानी कि इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं। तो इसके जो सबसे ज्यादा जो लक्षण दिखाई देते हैं शुरुआती दौर पे ही, वो होते हैं एब्डोमिनल क्रैम्प्स, डायरिया और टेनिस्मस। एब्डोमिनल क्रैम्प मतलब पेट में मरोड़ आना और उसके साथ अर्ज पैदा होना, फील होना टॉयलेट जाने की, या कई बार कुछ लोगों को डायरिया ही शुरू हो जाते हैं। और टेनिस्मस यानी कि एक ऐसी कंडीशन होती है कि आप कई बार जा चुके हैं टॉयलेट, उसके बाद भी आपको ऐसा महसूस होता है कि पेट साफ नहीं हुआ है और ये स्थिति हो सकता है आपको पूरे दिन तक बनी रहे। एक इसका Symptoms होता है सडन अर्ज, यानी कि अगर आप कहीं पर बैठे हैं, नॉर्मल कंडीशन में हैं और सडनली आपको एब्डोमिनल क्रैम्प्स स्टार्ट होता है और बहुत ही इमरजेंसी वाली फीलिंग आती है कि आपको तुरंत ही जाना पड़ेगा, अदरवाइज यहीं सब निकल जाएगा। तो ये कंडीशन भी देखी जाती है जिसको हम सडन अर्ज की श्रेणी में रखते हैं। तो ये Symptoms बेसिकली इनिशियल स्टेज में देखे जाते हैं, यानी कि शुरुआती लक्षण होते हैं जो कि सीवियर लक्षणों में नहीं आते हैं। अगर इनको ट्रीट नहीं किया गया है तब ये सीवियर Symptoms में डेवलप हो जाते हैं। तो सीवियर Symptoms में क्या-क्या होते हैं? सीवियर Symptoms में जो आपकी फ्रीक्वेंसी है टॉयलेट जाने की या डायरिया की, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। इनिशियल स्टेज में हो सकता है कि आपको दो या तीन बार लगे, इसके बाद जब ये सीवियर हो जाता है तो दस से पंद्रह बार तक जाना पड़ सकता है और कई बार ये ब्लड भी आ जाता है टॉयलेट जाते समय। एब्डोमिनल क्रैम्प्स की भी इंटेंसिटी बढ़ जाती है, मतलब पेट में दर्द बहुत ही ज्यादा होने लगता है।
और दस्त तो लगते ही बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन हो जाता है। डिहाइड्रेशन होने की वजह से इसका असर सीधा आता है आपकी कि आपका बॉडी वीक होने लगती है, आपकी मांसपेशियाँ शिथिल पड़ जाती हैं, एकदम कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से आप कुछ भी काम करने की इच्छा नहीं जुटा पाते हैं, हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं और साथ में आपका वेट लॉस भी स्टार्ट हो जाता है, एनीमिया की कंडीशन हो सकती है, न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन डिस्टर्ब होने से आपका मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो सकता है और भी दूसरे कॉम्प्लिकेशंस इसमें स्टार्ट हो सकते हैं। इसकी सीवियरिटी सिर्फ यहीं तक नहीं रुकती है, अगर ये इसे कंट्रोल नहीं किया गया तो ये दूसरे शरीर के पार्ट्स को भी डैमेज कर सकता है, जैसे कि जॉइंट्स हैं तो जॉइंट्स में ये पेन बढ़ा सकता है, जॉइंट्स में स्वेलिंग बढ़ा सकता है, चेहरे में सूजन बढ़ा सकता है, आंखों में खुजली, ईची और वाटरी आइज हो सकती हैं। Ulcer and bumps on the skin, यानी कि आपके स्किन में भी उभार और जलन पैदा करने वाले अल्सर टाइप के भी ये डेवलप हो सकते हैं। तो ये सारे Symptoms ये सीवियर Symptoms में आते हैं। अब हम बात करते हैं इसके causes यानी कि इसके कारण क्या है। तो ये जो IBD है, Inflammatory Bowel Disease, ये बेसिकली एक ऑटो इम्यून डिसीज होती है। ऑटो इम्यून डिसीज का मतलब होता है ये स्वतः ही हमारी बॉडी ही हम हमें खुद ही हार्म पहुंचाती है। इसे समझने के लिए आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कि अगर आपने किसी को अपॉइंट किया है, किसी ऐसे खास व्यक्ति को जो इस काम के लिए रखा गया है कि किसी भी बाहरी व्यक्ति को आप अंदर ना आने दें, उसे रोकने के लिए, लेकिन अगर वो बाहरी व्यक्ति और अंदर के घर के व्यक्तियों में फर्क नहीं महसूस कर सकता है और आपने उसे इंस्ट्रक्शन दिया है कि जो भी बाहरी आए उसे अंदर ना आने दिया जाए, अगर अंदर आए तो उसे मार दो, तो उस कंडीशन में क्या होगा आप समझ सकते हैं कि सेम ऐसी कंडीशन हमारे अंदर होती है कि जो हमारी बॉडी की जो इम्यून सेल्स होती हैं, जो हमारे बॉडी की रक्षा करने के लिए होती हैं, जिसे हम प्रतिरक्षा तंत्र भी कहते हैं, तो ये इम्यून सेल्स का जो मेन काम होता है कि किसी भी बाहरी चीज जो हमें नुकसान पहुंचा सकती है उसे रोका जाए। लेकिन ये क्या करती है कि हमारी ही बॉडी के कुछ ऑर्गन्स की सेल्स को बाहरी समझ लेती है और उसकी वजह से उन उनको ही डिस्ट्रॉय करने लगती है। तो क्या होता है कि ये जिन जिन पार्ट्स में ऐसा होता है तो इंटेस्टीन के, तो वो पार्ट अफेक्ट होने की वजह से उस पार्ट में स्वेलिंग बढ़ जाती है और सूजन आ जाती है और दूसरे कॉम्प्लिकेशंस भी स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये एक तरह की ऑटो इम्यून डिसीज है। मान के चलिए कि किसी भी तरह से कोई ट्रिगर अगर हुआ और हमारे जो कोलन चपेट में आ गया तो ये क्या करेगी, ऑटो इम्यूनिटी हमारी कोलन को ही समझ लेगी कि ये अपना आदमी नहीं है, ये बाहरी है, तो कोलन्स की सेल्स को ही डिस्ट्रॉय करने लगती है, उसमें इन्फ्लेमेशन पैदा करने लगती है, सूजन पैदा करती है और ये हमारे इंटेस्टीन की किसी भी पार्ट में ऐसा देखा जा सकता है। तो ये इसका मेन जो कारण है। तो इसे ठीक नहीं किया जा सकता है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स को सिर्फ कंट्रोल किया जा सकता है, यानी कि जो इम्यून सेल्स एक तरह से कहा जाए कि गलत काम करने लगती है हमारे साथ खुद ही, उनको रोकने के लिए, उन्हें शांत करने के लिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स ही इसका एक ऑप्शन होता है, जो कि हम treatment वाले पार्ट में इसे देखेंगे। बाकी इसे पूरी तरह से क्योर करना मुश्किल है। अभी जानते हैं कि ये बीमारी के Symptoms कब डेवलप होना स्टार्ट होते हैं, यानी कि कौन सी एज के लोगों को ज़्यादा अफेक्ट करती है। तो ये मोस्टली 15 से 35 यानी कि यंग एज में ही ये लोगों को परेशान करती है और इसके जो लक्षण है वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं, मतलब दिखने लगते हैं। तो ये 15 से 35 साल की उम्र के लड़कों में, लड़कियों में किसी को भी ये हो सकता है जिनको ऑटो इम्यूनिटी का डिसऑर्डर है। और दूसरा ये भी देखा जाता है कि ये डेवलप कंट्रीज यानी कि जो गोरे लोग हैं उन लोगों में देखा जाता है, हमारे इंडियंस और अफ्रीकन्स में इसे कम ही देखा जाता है। इसका एक और बड़ा कारण होता है Genetics, यानी कि अगर परिवार में अगर आपके किसी को है तो हो सकता है कि आपको चांसेस हों, क्योंकि इसके लिए जीन रिस्पॉन्सिबल होता है। इस बीमारी को ट्रिगर करने वाले कुछ फैक्टर्स भी होते हैं, जैसे कि लाइफस्टाइल, जिसे हम सीडेंटरी लाइफस्टाइल्स भी कह सकते हैं, वेट ज़्यादा बढ़ जाना, कुछ ऐसी आदतें जो नुकसान पहुंचा सकती हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेना, शराब पीना, स्मोकिंग करना, नशा करना, ये ट्रिगर फैक्टर्स हैं जो इसको किसी भी टाइम पे ट्रिगर कर सकती हैं और आपकी सीवियरिटी को बढ़ा सकती हैं। तो हमें डॉक्टर से मिलने की आवश्यकता कब होनी चाहिए इस बीमारी के आधार पर? तो अगर आपको ये लक्षण कई दिनों से हैं या बहुत ज़्यादा बार देखे जा रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको तो अपने डॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए, क्योंकि अगर ये इसकी शंका लग रही है तो डॉक्टर ही आपको इन्वेस्टिगेट करेंगे और प्रॉपर तरीके से बताएंगे। तो इसमें क्या होता है कि जब आप डॉक्टर से मिलेंगे तो डॉक्टर आपका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, आपकी मेडिकल हिस्ट्री लेंगे, फैमिली हिस्ट्री लेंगे और उसके बाद अगर उन्हें शंका लगती है तब आपको कुछ ब्लड टेस्ट की रिक्वायरमेंट उनको लगती है तो ब्लड टेस्ट करवाएंगे, जिससे हो सकता है कि आपके इन्फेक्शन की वजह से तो नहीं है, कुछ इन्फ्लेमेशन तो नहीं हो रहा है साथ में इन्फेक्शन, उस चीज़ का क्लियर हो जाता है। इसके अलावा स्टूल टेस्ट भी किया जाता है, जिसमें कि स्टूल में किसी भी तरह की बैक्टीरिया, पैरासाइट्स, वॉर्म्स, इस तरह का कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। इनके अलावा दूसरे कुछ टेस्ट भी होते हैं, जैसे कि बेरियम एनीमा टेस्ट, इसके अलावा सीटी स्कैन, एमआरआई भी की जा सकती है। और फाइनली इसमें जब डॉक्टर कंफर्म कर लेते हैं सारी चीजें तो फिर आपकी Endoscopy किया जाता है, जिसमें कि Colonoscopy यानी कि सिग्मोइडोस्कोपी होती है, फ्लेक्सिबल Colonoscopy, जिसमें कि दूरबीन के माध्यम से आपकी आंतों में एक ट्यूब की तरह डाला जाता है और उसमें डॉक्टर चेक करते हैं कि किसी तरह का कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, इन्फ्लेमेशन तो नहीं है, स्वेलिंग पर्टिकुलर कितने एरिया में है, ये सारी चीजें चेक की जाती हैं। और अल्सर इन्फ्लेमेशन का पता लगाने के लिए बायोप्सी भी रिकमेंड की जाती है, जिसमें कि वो कुछ पार्ट आपका ले लेते हैं और उसे लेबोरेटरी में टेस्ट करने के बाद आपके IBD को कंफर्म किया जाता है। अब हम बात करते हैं इसकी कॉम्प्लिकेशन। ये कॉम्प्लिकेशन तभी हो सकते हैं जब इसे कंट्रोल ना किया जाए या सही treatment ना लिया जाए। बहुत दिनों तक अगर यही कंडीशन बनी रही तो सीवियर कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, जैसे सीवियर डिहाइड्रेशन हो सकता है, एक्सेसिव ब्लीडिंग हो सकती है, एनीमिया हो सकता है, अल्सर हो सकते हैं कोलन में, या सडन रप्चर ऑफ कोलन यानी कि कोलन फट सकता है, और आपका कोलन का कैंसर तक भी होने की संभावना इसमें हो सकती है। अब हम बात करते हैं इसके treatment की। तो treatment आपकी डिसीज की कंडीशन, सीवियरिटी और Symptoms को देखने के बाद ही डॉक्टर डिसाइड करते हैं, जिसमें कि treatment आपका जो पहली प्रायोरिटीज होती है कि वो ऑटोइम्यूनिटी है, तो ऑटोइम्यूनिटी को कंट्रोल करने के लिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स दिए जाते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दिए जाते हैं, फाइव ए एस ए यानी कि फाइव अमीनो सैलिसिलिक एसिड भी इसमें दिए जाते हैं। कुछ न्यू रिसर्च के अकॉर्डिंगली जो अभी न्यू टेक्निक्स की जो ट्रीटमेंट्स में आए हैं उनमें है जेनस काइनेज इनहिबिटर्स है। और अगर इन treatment से आपको राहत नहीं मिलती है तो वो आपके अफेक्टेड एरिया के आपके इन्फ्लेमेशन और स्वेलिंग्स को देखते हुए उस पार्ट को कट करने यानी कि सर्जरी के लिए भी रिकमेंड कर सकते हैं। तो ये थी सारी जानकारी treatment से रिलेटेड। इसके बाद आपको डॉक्टर डाइट मॉडिफिकेशन के लिए भी डाल सकते हैं। हो सकता है कि आपको लिक्विड डाइट पर डालें या ताकि आपको बॉयल बाउल रेस्ट मिल सके, और किस तरह की आपकी डाइट हो सकती है ये उस टाइम पर आपको डॉक्टर रिकमेंड कर सकते हैं। तो ये थी सारी जानकारी Inflammatory Bowel Disease के बारे में। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा और ऐसे ही मेडिसिन एंड हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबा दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.